So this video is sponsored by TennoShare iCare phone software जिसकी मदद से आप simply one click के अंदर अपनी सारी photos PC के अंदर transfer कर सकते हैं प्लस आप इन में manage कर सकते हैं photos को, music को, contacts को, applications को Simply photos को manage करना है तो आप photos पे click करेंगे और यहाँ पर simply आप यहाँ से album को भी manage कर सकते हैं, photos को भी manage कर सकते हैं अगर आपको applications को manage करना है, simply applications पर जाएंगे, contacts को manage करना है, simply context पर जाएंगे इसके साथ ही साथ आप simply backup बना सकते हैं, अपने सारे data का, अपने PC के अंदर, single click के अंदर, backup now पे click करने पे अगर आपको इस software अच्छा लगता है, तो simply यहाँ पर free download कर सकते हैं, Mac के लिए है and available for windows करना है, तो windows के लिए भी available है, description में लिंक मौझूद है, please check करें यहाँ पर हम iOS 15 की tricks की बारे में बात करने वाने हैं, जो आपकी life में जरूर value add करेंगी, पहले trick आ रहा है, आप कोई भी message उठा के directly drag and drop कर सकते हैं, किसी भी messaging service के अंदर, ठीक है, simply messages आपको खोलने हैं करते हैं, वहाँ पर छोड़ दूँगा, तो कितना simple है यह देखिए, एक click के अंदर आप यहाँ पर message को कहीं भी move कर सकते हैं, अगर आपका मन नहीं कर रहा, WhatsApp में डालने का, मालीज आप इसको कहीं और भेजना चाहते हैं, तो simply back आके कहीं भी इसको डाल सकते हैं, और simply text message प करना चाहता हूं, simply अपनी camera open करूँगा, और यह देखिए, photos के अंदर ही आपको एक option मिल जाएगा, जैसा कि अब यह आपको सामने आदेगा, यह देखिए, यह आ चुका है, read करने का, जो कि text read कर सकते हैं, आप directly, simply मैं इस button पर करूँगा, click इस तरीके से, और यह देखिए तो मैं notes में गया, मान लीजे मैं इसको यहां पर paste कर लिया, तो सारा का सारा यह देखिए, cumulative bonus सारा का सारा पेस्ट हो चुका है, अभी मान लीजे मैं इसको translate करना चाहता हूं, simply यह पूरे के पूरे text को, इसको ऐसे करके select कर लिए, जितना translate करना चाहते हैं, translate के button पर यह community bonus सारा का सारा इसने Arabic के अंदर translate करके बता दिया, hand to hand, और इसको आप play भी कर सकते हैं, आसे यह देखिए, यह देखिए, तो है नहीं बड़िया चीज, और इसी के साथ एक जुड़ी वी next trick है, वो है photos के अंदर, जियां दोस्तों, अगर आपकी photos के अंदर, मान लीजे, टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो directly आप उस टेक्स्ट को copy कर सकते हैं, मान लीजे, मैं यह इस टेक्स्ट को copy करना चाता हूँ, इसे करके press करके रखूँगा, और यहाँ पर मैं photo के अंदर से भी text उठा सकता हूँ, प्लस photo के अंदर से भी text को translate कर सकता हूँ, यह देखिए, मै क्या क्या मैं copy कर सकता हूँ, यहाँ पर यह जो icon आ रहा है, इस icon पर आप click करेंगे इस तरीके से, तो जो जो चीजे एकदम highlighted हो गए है, तो मान लीजे, वो आप copy कर सकते हैं directly, और उनको translate भी कर सकते हैं, यह है ना बड़ी चीज, बहुत सारे लोगों को पहले problem आती थी, कि उनकी brightness जो है, आप auto brightness को off नहीं कर सकता है, iOS के अंदर, लेकिन अब auto brightness को off कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे, simply आपको settings में जाना है, settings में जाने के बाद, accessibility में जाना है, accessibility में जाने के बाद, display and text दिख रहा हूँ, इस पर जाना है, यहाँ पर जाने के बाद, नीचे आजाना है, यह देखे, auto brightness ऐसे on होगा आपके में, यह देखे, मेरे में auto brightness on हो गया, अभी में auto brightness को off कर दूँगा, simply तो यहां से automatic brightness change होना बंद हो जाएगी, ठीक है, automatic change नहीं होगी brightness, ठीक है, वीडियो के अंदर एक नया feature आया है, जिहां दोस्तों, photos के अंदर गए, मानलीजे, मैं इसको color button और ऐसे करके करेंगे, यह देखे, zoom कर लिया, इसको ऐसे करेंगे, तो यह देखे, zoom out हो गया, तो बढ़िया feature है नहीं है, तो यह दिखे रहे हैं, simply इस तरीके से आप इन home screen को भी arrange कर सकते हैं, कैसे, simply इसको ऐसे करके प्रेस करके रखना है, अब इस पर करना है, अब यह हैँए मैं इस वाले को home screen को पहले रखना चाता हूँ, इनको आप simply यहाँ से arrange कर सकते हैं, किसी भी format के अंदर मा लीजिए मैं इसको पहले रखना चाता हूँ इसको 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 बाद में रखना चाता हूँ, और मैं इस सब को hide भी कर सकता हूँ, simply इस तरीके से यह यह चीज़ देखिए फस्ट पर दुबारा से आ चुकी है यह जो त्री डॉट दिख रही है इसके अगर राइट साइड में बिल्कुल एक्स्रीम राइट साइड पर क्लिक करते जाएंगे तो यह देखिए आपका पेज चेंज होता रहेगा सिंप्ली लेफ्ट साइड पर कर सारी चीज़े यहां पर दिख जाएगी 2.2 MB का साइज है पहले आप फोटो का साइज नहीं पता कर सकते तो यहां पर वह दिख जाएगा प्लस लोकेशन भी आपको दिख जाएगी यहां पर सारी चीज़ें तो अगर आप कुछ कैप्शन अड़ करना चाहते है कि वहां किस साफारी ब्राउजर से रिलेटेड जियां तो बहुत सारी चीज़े चेंज होई हैं सिंप्ली साफारी में जाके दिखा देता हूँ पहले त आपको दिख रहा होगा कि यह टैप बार जो है वो नीचे आ चुका है पहले यह टैप बार कुछ ऊपर हुआ करता था अगर इस तरीके से आप इस को स्वाइब कर सकते हैं ठीक है यह चीज आपकी ऊपर वाले पर नहीं करेगी अगर मैं इस वाङना करते हैं आपको उपन कर ढगे एक बारी के अंदर फीक है मानलीजे आपको बहुत सारी images एक बारी में उठानी हैं मानलीजे मैं इस वाली image को ऐसे करके press करके रखूँगा plus इसको भी उठाऊँगा इसको भी उठाऊँगा इसको भी उठाऊँगा ऐसे multiple images उठाके simply मैं इसको अपनी photos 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 को खोलूँगा और यहां पर छोड़ दूँगा इस तरीके तो फोटो को छोड़ दिए और यहां पर मेरी यह सारी photos देखिए add हो जाएंगी तो है नहीं बडिया ट्रिक safari browser से related pull to refresh कर सकते हैं यह देखे कुछ इस तरीके से pull to refresh आप एक चीज जो है बहुत सारे लोग miss कर रहे हैं वह यह है कि यहां पर आप private tab जो है वो किस तरीके से खोलेंगे भाई private tab खोलने के लिए आपको simply इसको press करके रखना इस तरीके से यहां पर ऐसे करके यह वाला जो है यह इसको ऐसे करके प्रेस करके रखेंगे तो आपर बहुत सारे options खुल जाएंगे private tab खोल सकते हैं इन सारे tabs को एक बारी में बंद करना तो close all tab करेंगे तो यहां से close all tab हो जाएंगे ठीक है अभी मैं इसको press करके रखता हूं तो यहां पर private tab करूंगा तो यह देखी यह मेरा private tab हो जाएगा जहां से automatic history आपकी सर्च की हुई delete हो तो अगर आपको वीडियो छिलेगे तो like करना भाई see you soon in the next video